एटल पेमेंट बैंक ग्रहाक आईडी कैसे मिलेगी और कितना खर्चा होगा कौन कौन सी सर्विसेस मिलने वाली है आज की इस वीडियो में आपको फुल जानकारी मिलने वाली है चलिए फिर वीडियो को सुरू करने तो सबसे पहले आपको बता दें एटल पेमेंट बैंक आप उनसे मिलकर आप आईडी ले सकने हो आप आपको बता दें एटल पेमेंट बैंक ग्रहाक आईडी लेने के लिए आपको कितना पेशा देना होगा तो आपको बता दें एटल पेमेंट बैंक ग्रहाक आईडी लेने के लिए आपको 299 रुपे देने होंगे डिस्रिबू के बारे में बात करते हैं तो आपको सबसे पहले यहाँ पर जो मैं सर्विस है APS कस्टूमर के आधार से पेसे निकालना अंगूठा लगबा के तो आपको जो APS का कमिशन होता है सेम होता है और आपको मुवाइल रिचार्ज पर कमिशन दिया जाएगा एडल के रिचार्ज पर 3% बेशन के रिचार्ज पर 3% जीओ के रिचार्ज पर 2% और बिजली विल इंसुरेंस और भी बहुत सी ऐसे सर्विसे हैं जिस पर आपको अच्छा खासा कमिशन दिया जाएगा आप यहाँ पर चेक कर सकते हो जब आपको ID मिल जाएगी तो आपके सामने यहाँ पर कुछ इस तरीके से इंटर्फेस आएगा जैसे की आप देख सकते हो यहाँ पर बहुत सारी सर्विसेस दी गई हैं मैं आपको मैन मैन सर्विसेस के बारे में बता रहा हूँ अगर आप किशी का account open करते हो, एटल पेमन बैंक का, 100 रुपे से open करोगे तो आपको 35 रुपे का commission मिलेगा, 500 से open करोगे तो आपको 75 रुपे का commission दिया जाएगा, बहुत ही अच्छा पैसा कमा सकते हो, आप एटल पेमन बैंक ID लेकर, मैंने जब ग्रहक ID ली थी तो 3 साल पहले दे ली थी, और आज भी कोई भी problem नहीं आई है, कोई problem आती भी है, तो सिधे distributor को call लगा के solve करवा लेता हूं, अगर आपको ID चाहिए, तो आपके पास एटल का SIM होना चाहिए, OC नंबर को एटल पेमन बैंक ग्रहक ID बना के दे दी जाएगी, तो आज की वीडियो में बस इत जाती है, तो फिर चलिए मिलते हैं, फिर कोई नेक्स वीडियो के साथ नई जानकारी लेकर,